लोगसबा चुनाब 2024 के लिए भार्ती जंता पार्टी ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी है जिसमें 72 कैंडिडेट्स के नाम शामिल है आपको बता दे इस 72 कैंडिडेट्स की लिस्ट में हरियाना के पूर सीम मनोहलाल खटर को भी जगे दी गई है खटर करनाल लोगसबा सीट से चुनाब लड़ेंगे इसके एरावा केंडरी मंत्री प्यूश गोयल और केंडरी मंत्री नितिन गटकरी का भी नाम इस लिस्ट में शामिल है वहीं आपको बता दे बीजेपी ने मद्रप्रदेश के लिए 24 कैंडिडेट्स की लिस्ट तो पहले ही जारी कर दी थी अब बाकी 5 लोगसबा सीट के लिए भी कैंडिडेट्स की लिस्ट जारी हो गई है जिसमें इंदोर से वर्टमान विधायक शंकल लालवानी पर फिर से भरोसा जताते हुए पार्टी ने टिकेट दिया है वही सबसे चचचच छिनवारा लोगसबा सीट से पूर्व सीएम कमलनात के खिलाव चुनाव लड़ने पर विवेग बंटी साहु को टिकेट दिया गया है बाला घार से डॉक्टर भारती पारधी और धार से सावित्री ठाकुर्व उज्जैन से अनिल फिरोजिया को भी टिकेट दिया गया है